हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है BEST IN MARKET के एक और नए वीडियो पे। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल BEST IN MARKET को सब्सक्राइब नहीं किया है तो याद से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वहीं अगर आप trading करना चाहते हैं या सीखना चाहते हैं तो आप हमारे दूसरे चैनल वायरल हिंदी टीवी को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। दोस्तों, इस चैनल पर हम लोग बहुत जल्दी टाइम रिलेटेड एक कोर्स लेकर आने वाले हैं जिसका कॉस्ट लगभग चौबीस हजार नौ सौ रुपये है, लेकिन हमारे चैनल पर आपको ये कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट देखने को मिलेगा। तो फटाफट से अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो याद से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वहीं दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं धनी सर्विसेज लिमिटेड के बारे में। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर ऑलरेडी मैंने चार्ट ड्रॉ करके रखा हुआ है। आज के दिन आपको इस स्टॉक में लगभग लगभग बीस परसेंट का सर्किट देखने को मिला है। और अगर आप भी इस स्टॉक को होल्ड कर रहे हैं तो मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में ये जरूर बताइएगा कि आपने किस प्राइस पॉइंट पर इस स्टॉक में एंट्री बनाई थी, मतलब आपका जो बाइंग प्राइस है वो इस स्टॉक में कितने रुपए का है। वहीं दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग ये भी बात करेंगे कि आपको इस स्टॉक में क्या एंट्री बना करके रखना चाहिए या नहीं। लेकिन दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बढ़ते हैं इस बड़ी सी बीस परसेंट की गिरावट के ऊपर जो कि आज के दिन हमें देखने को मिली है। अभी के समय में आपको धनी सर्विसेज का जो करंट मार्केट प्राइस देखने को मिल रहा होगा वो एक सौ तीन रुपए के आसपास ट्रेड होते हुए ये स्टॉक आपको देखने को मिल रहा है। और जैसे कि आपको पता है कि Dhani services India bull ventures limited का एक सब्सिडरी है और आज के दिन जो बीस परसेंट का करेक्शन इस स्टॉक में हमें देखने को मिला है वो केवल और केवल इसी की वजह से हमें देखने को मिला है। तो क्या है खबर जिस वजह से इस स्टॉक में बीस परसेंट की गिरावट हुई है। अब दोस्तों, जैसे कि आप इस आर्टिकल में देख सकते हो यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया गया है कि इंडिया बुल्स ग्रुप के ऊपर ईडी ने रेड डालना स्टार्ट कर दी है। और दोस्तों, अगर इस रेड की बात करूं तो ये जो रेड पड़ने का रीजन है वो है मनी लॉन्ड्रिंग का केस। अब इंडिया बुल्स हाउसिंग के जो दो ऑफिस हैं, जिसमें से एक ऑफिस दिल्ली में है और सेकंड ऑफिस इनका मुंबई में है, दोनों के ऊपर रेड डालना स्टार्ट कर दी गई है और कहीं ना कहीं ये कंपनी मनी लॉन्ड्रिंग के केस में फंसती हुई हमें दिखाई दे रही है। और इसी वजह से आज के दिन जितने भी इंडिया बुल्स ग्रुप की कंपनीज हैं उनमें आपको काफ़ी शार्प करेक्शन देखने को मिला। अगर यहाँ पर आप देखो तो धनी सर्विसेज की बात करूँ तो धनी सर्विसेज में आपको बीस परसेंट की गिरावट देखने को मिली। इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस की बात करूँ तो उसमें आपको दस परसेंट का करेक्शन देखने को मिला। वहीं अगर इंडिया बुल रियल एस्टेट की बात करूँ तो उसमें आपको पंद्रह परसेंट का करेक्शन देखने को मिल गया। तो ये सारी चीज़ें देख करके आपको क्लियरली समझ में आ रहा होगा कि कंपनी के अंदर कुछ ना कुछ गड़बड़ी जरूर चल रही है और जिस वजह से आज के दिन आपको इस स्टॉक में लगभग बीस परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। और बीस परसेंट की गिरावट दोस्तों काफ़ी अनहेल्दी गिरावट होती है किसी भी स्टॉक के लिए। तो इसीलिए अगर आपने भी धनी सर्विसेज का ये स्टॉक किसी के कहने पर लिया है तो प्लीज़ अलर्ट हो जाइए, क्योंकि जिसने भी आपको ये सजेस्ट किया है वो कहीं ना कहीं इस स्टॉक में अच्छे खासे प्रॉफिट बांध करके निकल चुका है और आप अभी इस स्टॉक में फंसते हुए दिखाई दे रहे हो। तो इसीलिए दोस्तों किसी भी स्टॉक में एंट्री बनाने से पहले कंपनी की फंडामेंटल एनालिसिस करना ज़्यादा जरूरी है। तो हम लोग डायरेक्टली फंडामेंटल एनालिसिस पर चलते हैं, उसके बाद हम लोग चार्ट्स पर डिस्कशन करेंगे। अब दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो स्क्रीनर की वेबसाइट पर हम लोग आ गए। कंपनी के मार्केट कैप की बात करें तो बहुत छोटा सा मार्केट कैप है, छह हज़ार दो सौ करोड़ का मार्केट कैप आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। वहीं अगर कंपनी पर डेप्ट की बात करें तो दो हज़ार तीन सौ तिहत्तर करोड़ का आपको कंपनी पे कर्जा देखने को मिल रहा है। वहीं कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी लॉस मेकिंग कंपनी है, कोई खास प्रॉफिट जनरेट नहीं कर रही है। वहीं अगर अर्निंग पर शेयर की बात करें, आरओई की बात करें तो ये सभी आपको नेगेटिव देखने को मिल रहे होंगे। वहीं अगर कंपनी के प्रमोटर होल्डिंग की बात करें तो प्रमोटर होल्डिंग केवल और केवल हमें तीस परसेंट की इस स्टॉक में देखने को मिल रही है। और वहीं दोस्तों अगर हम लोग कंपनी के अबाउट सेक्शन पर नजर डालते हैं तो आप देख सकते हो ये जो सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं वो डिजिटल हेल्थ केयर और डिजिटल ट्रांजैक्शन से रिलेटेड फाइनेंस सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। वहीं दोस्तों कई लोगों ने आपको ये स्टॉक सजेस्ट करने से पहले ये भी बताया होगा कि फाइनेंस सेक्टर के जैसे बजाज फाइनेंस और बजाज फिनसर्व में आपको काफी शानदार तेजी देखने को मिली थी, वैसी ही तेजी आपको धनी सर्विसेज में भी देखने को मिलने वाली है। तो दोस्तों ये बिल्कुल गलत डिसीजन था आपका। अब अगर किसी ने आपको ऊपर के लेवल पर सजेस्ट किया था और ये स्टॉक आज के दिन ही आपको करीब करीब बीस परसेंट की गिरावट दिखा चुका है, तो ओवरऑल जो आपके पोर्टफोलियो में रिटर्न्स होंगे वो मुझे लगता है कि कम से कम तीस से चालीस परसेंट का डिग्रेडेशन आपको अपने पोर्टफोलियो में देखने को केवल और केवल इस स्टॉक की वजह से मिल रहा होगा। वहीं दोस्तों अगर हम लोग कंपनी के रिजल्ट्स की बात करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो हमें लगातार पहले प्रॉफिट में था और अब वो हमें नेगेटिव में देखने को मिल रहा होगा। वहीं अगर हम लोग मार्च 2020 से लेकर के मार्च 2021 का भी कंपैरिजन करते हैं तो जो कंपनी का प्रॉफिट है हमें वो डिक्रीज होते हुए देखने को मिल रहा है और ये लगातार कंजिक्यूटिवली हमें कई सालों से इसी तरह का पैटर्न फॉलो होते हुए मिल रहा है। और वहीं दोस्तों कंपनी के नेट प्रॉफिट की भी हम लोग बात करें तो वो भी आपको लगातार डिक्रीज होते हुए देखने को मिल रहा है और अभी के समय में जो ये मनी लॉन्ड्रिंग का केस है उसकी वजह से कंपनी को अच्छा खासा नुकसान देखने को मिल सकता है। वहीं दोस्तों इस कंपनी के लिए एक और नेगेटिव पॉइंट सामने निकल के आ रहा है, वो आप यहाँ पर देखोगे जो नेट कैश फ्लो है कंपनी का वो हमें पॉजिटिव से बहुत शानदार तरीके से नेगेटिव में कन्वर्ट होते हुए देखने को मिल चुका है और ये भी कंपनी के लिए काफी बुरा साइन बन के निकल के आता है। तो अगर इस स्टॉक में आप अभी भी पोजीशंस होल्ड करके रखें तो आपको किस पॉइंट पर एग्जिट प्लान करने के बारे में सोचना है, उन सभी चीज़ों को हम लोग डिस्कस करेंगे चार्ट्स पर। लेकिन उससे पहले हम लोग शेयर होल्डिंग पैटर्न को भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं। अब दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो हमने शेयर होल्डिंग पैटर्न ओपन करके रखा है। जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है वो लगभग लगभग हमें कांस्टेंट देखने को मिल रही है। वहीं एफ और डी की होल्डिंग की बात करें तो एफ ने अपनी होल्डिंग को सत्ताईस परसेंट बना करके रखा हुआ है। वहीं डी की होल्डिंग इस स्टॉक में बहुत ही कम, लगभग डेढ़ परसेंट की हमें देखने को मिल रही है। लेकिन वहीं दोस्तों अगर पब्लिक की होल्डिंग की बात करूँ तो पब्लिक की होल्डिंग हमें बढ़ते हुए इस स्टॉक में देखने को मिल रही है और आज के दिन का जो बीस परसेंट का सर्किट लगा इस स्टॉक में, उसके बाद तो पब्लिक की जो होल्डिंग है वो लगातार बहुत तेजी से वाइंड अप होने वाली है। तो इसलिए अगर आपकी भी इस स्टॉक में होल्डिंग है तो चलिए अब डिस्कस कर लेते हैं चार्ट्स पर क्या लेवल निकल के आ रहे हैं। अब दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो मैंने धनी सर्विसेज का यहाँ पर चार्ट ओपन करके रखा हुआ है। ये चार्ट मैंने ऑलरेडी काफी पहले ड्रॉ करके रखा हुआ था और यहाँ पर जो आपको ग्रीन कलर की लाइन दिखाई दे रही होगी दोस्तों, ये मैंने एक सपोर्ट की तरह लाइन ड्रॉ करके रखी थी कि अगर ये स्टॉक कभी भी इस सपोर्ट को ब्रेक करेगा तो इसमें काफी शानदार फॉल देखने को मिलने वाला है। और सेम दोस्तों ये चीज यहाँ पर भी लागू होती है। यहाँ पर भी ये जो ग्रीन कलर की लाइन आप देख रहे हो ये भी एक सपोर्ट की तरह एक्ट कर रही थी और जैसे ही इसको ब्रेक किया स्टॉक ने आपको यहाँ पर काफी शानदार फॉल देखने को मिला है। वहीं दोस्तों ये जो डाउन ट्रेंड के लिए लाइन मैंने मार्क करके रखी है ग्रीन वाली, ये भी आप देख सकते हो कि स्टॉक कंटिन्यूअसली इसको फॉलो करते हुए नीचे आया है। तो अगर किसी ने भी आपको ये स्टॉक सजेस्ट किया है तो एक तरह से बिल्कुल आप ये समझ जाइए कि उसका जो सजेशन रहा वो बिल्कुल आपके लिए फेल हो गया, क्योंकि अगर जब भी कोई आपको स्टॉक सजेस्ट करता है तो उसका मतलब ये होता है कि वो स्टॉक मुश्किल से तीन से चार परसेंट नीचे जाए और उसके बाद वापस से रिवर्सल दिखाना स्टार्ट कर दे। लेकिन सपोज आपको कोई स्टॉक कहता है कि भाई यहाँ पर आप बाई कर लो और इसके बाद ये स्टॉक ऊपर जाना स्टार्ट कर देगा, लेकिन इन केस ये स्टॉक ऊपर ना जा करके नीचे जाने लगता है तो जो ये सजेशन देने वाले लोग होते हैं ये यही कहते हैं कि आप डिप पे और बाई करो। लेकिन दोस्तों डिप पे बाई करते करते कहीं ऐसा ना हो कि ये स्टॉक इस तरह से स्लिप करते करते लगभग लगभग आपको फिफ्टी परसेंट का लॉस दे दे। अगर आप यहाँ पर भी ध्यान से देखोगे तो इस स्टॉक ने कुछ ही महीनों के अंदर दो सौ रुपए के लेवल से लेकर के एक सौ तीन रुपए का लेवल आपको दिखा दिया है। खैर ये तो बात हो गई उन लोगों की जो लोग सजेशन देते हैं, लेकिन अभी के समय में अगर हम स्टॉक में देखते हैं तो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा कि ये स्टॉक कंटिन्यूअसली कुछ टाइम इस जगह पर सपोर्ट ले रहा था और जैसे इस सपोर्ट को ब्रेक किया इसके बाद से आपको इस स्टॉक में एक डाउनवर्ड रैली देखने को मिली और अभी के समय में जो हमारी सपोर्ट लाइन थी ये वाली, इस सपोर्ट लाइन के नीचे ये स्टॉक निकल चुका है। तो एग्जैक्टली आपको फिर से कुछ इस तरह का पैटर्न फॉर्म होते हुए देखने को मिलने वाला है इस स्टॉक में। खैर ये सारी बातें तो हो गई पहले की, लेकिन अभी के समय में हमें इस स्टॉक में क्या करना चाहिए, जिन लोगों ने ऊपर पोजीशंस बना रखी है क्या उन्हें इस लेवल पर एवरेज करना चाहिए या जो लोग इस स्टॉक में फ्रेश एंट्री बनाना चाहते हैं उन्हें बाई करना चाहिए। अब सिंपल सा आंसर दोस्तों समझ लो कि इस लेवल पर आपको कोई भी एवरेज करने के बारे में प्लान नहीं करना है। इवन आप चाहो तो यहाँ पर कोई भी नई पोजीशन बनाने के बारे में प्लान नहीं करिएगा। अब उसका सिंपल सा रीजन दोस्तों ये समझ लो कि आपको केवल और केवल जो बाइंग करनी है वो एक सौ पच्चीस रुपए के लेवल के ऊपर करनी है। अगर ये स्टॉक आपको वापस से एक सौ पच्चीस रुपए के ऊपर निकलता हुआ दिखाई देता है तभी आप इस स्टॉक में एंट्री बनाने के बारे में प्लान कीजिएगा। अदरवाइज नीचे के लेवल पर आपको कोई भी बाइंग नहीं करनी है, क्योंकि अगर किसी भी वजह से ये स्टॉक आपको मनी लॉन्ड्रिंग के केस में फंसता हुआ दिखाई देता है तो हो सकता है कि आने वाले समय में इस स्टॉक का भी हालत येस बैंक के जैसा आपको होते हुए देखने को मिल जाए। अब येस बैंक की क्या हालत है वो तो आप सभी को पता ही है कि वो स्टॉक भी कभी एक समय पे काफी अच्छे प्राइस वैल्यू पर हुआ करता था, लेकिन अभी के समय में वो स्टॉक आपको दस से पंद्रह रुपए के रेंज में देखने को मिल रहा है। तो इसलिए अगर दोस्तों किसी भी वजह से ये स्टॉक फंस जाता है इस केस में तो इसमें भी आपको और भी ज्यादा गिरावट देखने को मिल सकती है और ये स्टॉक भी आपको बीस से पच्चीस रुपए के भाव पर भी देखने को मिल सकता है। तो इसलिए जो लोग नई पोजीशंस बनाने के बारे में सोच रहे हैं वो केवल और केवल एक सौ पच्चीस रुपए क्रॉस होने के बाद ही इस स्टॉक में एंट्री बनाने के बारे में प्लान कीजिएगा। अदरवाइज जो लोग एवरेज करने के बारे में भी सोच रहे हैं तो वो बिल्कुल भी इस स्टॉक में एवरेज ना करिए। जब तक आपको ये स्टॉक कोई रिवर्सल साइन ना दिखाए तब तक आप एवरेज करने के बारे में भी बिल्कुल भी प्लान मत कीजिएगा। तो अब दोस्तों सिंपल वर्ड्स में मैं आपको यहाँ पर क्लियरली मेंशन कर देता हूँ कि अगर आपको इस स्टॉक में जो बाइंग पोजीशन बनानी है वो अभी के समय में तो बिल्कुल भी मेरी तरफ से नो बाइंग है। वहीं दोस्तों अगर आप इस स्टॉक में एवरेज करने के बारे में प्लान कर रहे हो तो जो आपको एवरेज करने के बारे में भी प्लान करना है वो मेरी तरफ से अभी के समय में कोई भी एवरेज करने के बारे में आपको प्लानिंग नहीं करनी है। तो अब दोस्तों ये एवरेज करना और बाइंग करना कब करना है आपको, केवल और केवल वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के लेवल के ऊपर निकलने पर। जब ये स्टॉक आपको एक सौ पच्चीस रुपये के ऊपर निकलता हुआ दिखाई दे केवल और केवल तब आपको पोजीशन बनाने के बारे में प्लान करनी है।
लेकिन ये तो बात हो गई उन लोगों के लिए जो लोग इस स्टॉक में नई एंट्री बनाने के बारे में प्लान कर रहे हैं या एवरेज करने के बारे में प्लान कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों जो लोग इस स्टॉक में ऑलरेडी फंस गए हैं ऊपर की एंट्री पर बाई करके, वो लोग चाहें तो इस स्टॉक में अपना एक स्टॉप लॉस लगा करके चल सकते हैं और ये स्टॉप लॉस दोस्तों आपका सत्तर रुपए के आसपास होना चाहिए। अब ये सत्तर रुपए पर क्यों होना चाहिए, इसके पीछे भी बहुत बड़ा रीजन है। आप खुद देखो यहाँ पर कि अभी के समय में ये स्टॉक अपने हाई से, मतलब इसका जो हाई था वो लगभग लगभग चार सौ रुपए का हाई था, अपने हाई से ये स्टॉक अभी के समय में आपको सौ रुपए के भाव पर देखने को मिल रहा है, जिसका क्लियर मतलब ये निकल के आता है कि ये स्टॉक लगभग लगभग अपने हाई से 75% करेक्ट हो चुका है। और जिसका सिंपल सा मतलब ये निकल के आता है कि कंपनी के अंदर कुछ ना कुछ गड़बड़ी जरूर है, जिस वजह से इस स्टॉक में आपको इतनी भारी गिरावट देखने को मिल रही है। नो डाउट आने वाले समय में कंपनी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करके आपको दिखा दे, लेकिन अभी के समय में जो कंपनी का परफॉर्मेंस है वो इस लायक नहीं है कि हम लोग इस स्टॉक में वापस से एंट्री बनाएं या एंट्री बनाने के बारे में प्लान करें। कंपनी अच्छे रिटर्न्स देगी तो हम लोग फ्यूचर में बाई जरूर कर लेंगे, भले थोड़े महंगे प्राइस पर बाई करें, लेकिन बाई करके अपने प्रॉफिट्स को अच्छा खासा ग्रो कर सकते हैं। लेकिन ऐसे समय में जहां पर कंपनी के ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग का केस लग रहा है और कई सारी बैड न्यूज रिलेटेड आ रही है, वहीं स्टॉक में आप देख सकते हो कि आपको आज के दिन यहाँ पर ब्रेकडाउन भी देखने को मिल चुका है। तो इन सारी चीजों को देख करके इस स्टॉक में नई पोजीशंस नीचे के लेवल पर आप बिल्कुल भी मत बनाइएगा। भले कोई आपको कितना भी कह दे कि आपको डिप्स पे बाय करना है या ऐसा कुछ भी, कोई जरूरत नहीं आपको बाय करने की। सिंपली बस एक चीज फॉलो कीजिए कि जब कंपनी रिजल्ट्स अच्छे दिखाना स्टार्ट कर दे, हमें जरा भी बुरा नहीं लगेगा कि हम लोग कंपनी को महंगे प्राइस पर बाय कर रहे हैं। लेकिन वहीं दोस्तों कंपनी के अंदर न्यूज बेकार है, कंपनी के रिजल्ट्स बेकार हैं, तो ऐसे केस में इस तरह की कंपनी से आप जितना दूर रहिए उतना ही बेटर रहेगा। अब दोस्तों ये वीडियो बनाना इसलिए जरूरी था क्योंकि कई सारे लोग मुझे मेरी दूसरी वीडियोस की कमेंट सेक्शन में ये भी कह रहे थे कि उन्होंने किसी के कहने पे धनी के शेयर को बाय कर लिया है और वो धनी के शेयर में फंस गए हैं और उनके जो लॉसेस हो रहे हैं वो लगभग लगभग फिफ्टी परसेंट से लेकर के सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट के लॉसेस हो रहे हैं। तो इसलिए दोस्तों किसी के भी कहने से पहले आप खुद कंपनी के फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिसिस कीजिए, उसके बाद आप स्टॉक्स में इन्वेस्ट कीजिए। अदरवाइज इसी तरह के लॉसेस आपको भी अपने पोर्टफोलियो में देखने को मिल सकते हैं। और एक चीज़ ध्यान रखिए कि कभी भी आप एंट्री बनाइए तो आपके लिए जो स्टॉप लॉसेस होता है उनको काफ़ी स्ट्रिक्टली फॉलो कीजिए, क्योंकि अगर आप स्टॉप लॉसेस नहीं फॉलो कीजिएगा तो जो आपके लॉसेस है वो धीरे धीरे पाँच से दस परसेंट होंगे, दस से बीस परसेंट होंगे और बीस से पचास परसेंट होते हुए आप केवल और केवल बैठकर देखते रह जाओगे। और जब तक आप सोचोगे कि आपका काफ़ी ज़्यादा लॉस हो चुका है तब तक काफ़ी लेट हो चुकी रहेगी और उस टाइम ना तो आप एग्जिट कर पाओगे स्टॉक से और ना ही एवरेज कर पाओगे। तो इसलिए इस वीडियो में भी जो मैंने आपको स्टॉप लॉस बताया है, अगर आप अभी तक इस स्टॉक में एंट्री बना करके रखे हुए हैं तो उस स्टॉप लॉस को स्ट्रिक्टली फॉलो कीजिएगा, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो सत्तर रुपए का है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलूंगा एक और ऐसी वीडियो लेकर के, तब तक के लिए धन्यवाद।